Property को एक पर्सन से दूसरे पर्सन पर ट्रांसफ़र करने के लिए तीन चार तरीके होते हैं, जिसमें से सबसे पहला तरीका है सेल डीड। आप उस प्रॉपर्टी को एक पर्सन से दूसरे पर्सन पर सेल डीड के थ्रू भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इसका जो दूसरा तरीका है वो है विल के थ्रू। विल को एक सुप्रीम डॉक्यूमेंट माना जाता है और आप एक प्रॉपर्टी को एक पर्सन से दूसरे पर्सन पर विल के थ्रू भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और जो तीसरा तरीका है वो है या तो ट्रांसफ़र डीड या फिर gift deed. और माना जाता है कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी एक बार gift deed के थ्रू एक पर्सन से अगर दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र कर दी जाती है तो उस gift deed को रिवोक नहीं करवाया जा सकता और उस gift deed को कैंसिल नहीं करवाया जा सकता। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसके रिगार्डिंग हाल फिलहाल में एक लेटेस्ट कानून आ गया है। सो फ्रेंड्स, जानेंगे आज की इस वीडियो में क्या हो लेटेस्ट कानून जो कि gift deed के रिगार्डिंग आया है। सो फ्रेंड्स, मैं हूं एडवोकेट मोहित और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Legal Attack. अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लॉ से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, जिस जजमेंट में ये लॉ पॉइंट डिसाइड किया गया है उसका नाम है सोनामती देवी वर्सेस महेंद्र विश्वकर्मा। 15 सितंबर 2021 को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की ये लेटेस्ट जजमेंट आई है। तो सबसे पहले हम इस केस के फैक्ट्स जान लेते हैं कि इस केस में क्या हुआ था। तो इस केस में जो यदुनंदन था उसके पास 2.92 एकड़ एक जगह थी, तो उसने उस प्रॉपर्टी की जो gift deed कर दी अपने नेफ्यू की वाइफ के फेवर में, और वो की थी उसने 1 दिसंबर 1998 को। और वो इस अजम्पशन में की थी कि मेरा नेफ्यू जो है या फिर उसकी वाइफ जो है वो मेरी सेवा करेंगे, मेरी देखभाल करेंगे और मेरे को मेंटेन करके रखेंगे। लेकिन जैसे ही वो gift deed जो है वो नेफ्यू के वाइफ के फेवर में हुई, तो उसके बाद जो नेफ्यू था उसने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए और यदुनंदन की केयर करना भी बंद कर दिया। तो यहाँ पर 11 दिन के बाद ही 12 दिसंबर 1998 को यदुनंदन ने एक कैंसिलेशन के लिए एप्लीकेशन लगा दी और ये कहा कि ये जो gift deed मैंने एग्जीक्यूट की थी उसके बाद मेरे नेफ्यू ने जो है वो रंग बदल दिए हैं, मेरे को मेंटेन भी नहीं करता और मेरी कोई भी देखभाल नहीं करता है। और यहाँ पर जो यदुनंदन ने एप्लीकेशन ट्रायल कोर्ट में लगाई थी कैंसिलेशन के लिए, तो वो ट्रायल कोर्ट ने उसकी इस एप्लीकेशन को अलाउ कर दिया और यहाँ से ट्रायल कोर्ट से यदुनंदन उस केस को जीत गया। जो भी उसने gift deed एग्जीक्यूट की थी उसको कैंसिल करके ये डायरेक्शन दी गई कि इसकी जो ये प्रॉपर्टी है वो वापस दी जाए। तो इस ऑर्डर से एग्रीड होकर नेफ्यू ने अपील फाइल की डिस्ट्रिक्ट जज के पास और यहाँ पर जो ट्रायल कोर्ट ने ऑर्डर दिए थे उस ऑर्डर को रिवर्स कर दिया गया और ये कहा गया कि नेफ्यू के वाइफ के फेवर में जो Gift Deed एग्जीक्यूट की गई है वो बिल्कुल ही ठीक की गई है और उसको रिवोक और कैंसिल नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर अपीलेट कोर्ट में जो नेफ्यू है वो जीत चुका था। तो अब यहाँ पर उस ऑर्डर से एग्रीड होकर जो यदुनंदन था वो गया ऑनरेबल हाई कोर्ट में। ऑनरेबल हाई कोर्ट में भी जो नेफ्यू था वो उस केस में जीत गया और जो यदुनंदन की अपील थी उसको डिसमिस कर दिया गया। तो अब यहाँ पर ऑनरेबल हाई कोर्ट के ऑर्डर से एग्रीड होकर जो यदुनंदन है वो पहुंच गया फाइनली सुप्रीम कोर्ट में। और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में दोनों पार्टीज की तरफ से काफ़ी सारे आर्ग्यूमेंट हुए और यदुनंदन की तरफ से ये आर्ग्यूमेंट थे कि ये जो Gift Deed है वो अनड्यू इन्फ्लुएंस में एग्जीक्यूट करवाई गई है और वो इस एवज में करवाई गई है कि ये मेरे को मेंटेन करेंगे, मेरी देखभाल करेंगे, लेकिन जैसे ही ये Gift Deed एग्जीक्यूट हुई है इन्होंने देखभाल करनी बिल्कुल ही बंद कर दी है और अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए हैं, तो इस Gift Deed को कैंसिल किया जाए। और नेफ्यू की तरफ से ये आर्ग्यूमेंट थे कि ये जो Gift Deed एग्जीक्यूट की गई है इन्होंने अपने होश हवास में की है और हम इनको मेंटेन भी करके रखते हैं और इनकी देखभाल भी करते हैं। और साथ में नेफ्यू की तरफ से ये भी कहना था कि अगर एक बार जो Gift Deed है अगर वो एग्जीक्यूट हो जाती है तो उसको रिवोक नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर दोनों पार्टीज के आर्ग्यूमेंट सुनने के बाद ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये फाइंडिंग दी कि ये जो Gift Deed है ये अनड्यू इन्फ्लुएंस में एग्जीक्यूट की गई है और ये इस एवज में की गई है कि जो नेफ्यू है और उसकी वाइफ है वो यदुनंदन की केयर करेंगे, देखभाल करेंगे और उसको मेंटेन करके रखेंगे। और साथ में ही ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये भी कहना था कि जो नेफ्यू है वो यहाँ पर अपने क्लोज रिलेशन का और ब्लाइंड ट्रस्ट का अनड्यू बेनिफिट ले रहा है। तो यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहते हुए कि ये जो Gift Deed है इसको अनड्यू इन्फ्लुएंस और फ्रॉड से ऑब्टेन किया गया है तो इसको वॉइड डिक्लेयर किया जाता है। तो यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को कंफर्म कर दिया और ये कहा कि जो डिस्ट्रिक्ट जज ने ऑर्डर पास किया है और ऑनरेबल हाई कोर्ट ने ऑर्डर पास किया है उसको यहाँ पर सेट असाइड किया जाता है। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ आ गया होगा कि जो भी Gift Deed है उसको भी रिवोक किया जा सकता है या फिर कैंसिल किया जा सकता है। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि इसके रिगार्डिंग एक और कानून है जो कि है सेक्शन 23 ऑफ सीनियर सिटीजन एक्ट कि अगर कोई भी माता-पिता या फिर सीनियर सिटीजन अपने बेटे के नाम पर या फिर बेटी के नाम पर अगर कोई भी Transfer Deed एग्जीक्यूट करते हैं या फिर Gift Deed एग्जीक्यूट करते हैं और वो इस एवज में करते हैं कि उनके बेटा या फिर बेटी जो है वो उनकी देखभाल करेंगे और property को लेने के बाद वो देखभाल नहीं करते, तो उस सिचुएशन में जो भी वो माता-पिता हैं या फिर सीनियर सिटीजन्स हैं वो अपनी property को under section 23 of senior citizen act 2007 उसको वापस पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूं इस वीडियो से और इस जजमेंट से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लॉ से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए किसी लीगल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.